नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं आपको अभी जो बातें बताने वाला हूँ, ये बातें अगर आप ये फॉलो करते हो, आप ये चीजें दिन में करोगे तो आपकी तरक्की, आपकी प्रोग्रेस या आपको अपार धन मिलने से कोई भी नहीं रोक सकता है। तो ये कौन सी बातें हैं ये हम देखते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले जो है, आपको सवेरे आप जैसे उठोगे, आप नहा धोकर फ्रेश हो जाओगे तो आपके घर में जो भी वृद्ध है, आपके माता पिता है, आपके गुरुजन है, आपके दादा दादी है, जो कोई भी है, आप सबको प्रणाम कीजिए, सबके पैर छुइए। घरों घर में बड़ों के पैर छूना बहुत जरूरी है, उनका आशीर्वाद प्राप्त कीजिए। नित्य ये करने से आपके दिन में जो भी काम है वो बहुत आसानी से होते रहेंगे। दोस्तों, आप ये चालू करके देखिए, आपको ये इसका अनुभव आएगा कि अगर आप घर में जो वृद्ध लोग हैं उनका डेली आशीर्वाद लेते हो तो आपके काम कभी भी अटकेंगे नहीं, हमेशा आपके काम चलते रहेंगे आपकी इच्छा के अनुसार। रोज गाय को गुड़ रोटी दे, गाय को गुड़ और रोटी, गुड़ और रोटी। रोज सवेरे गाय को, जब भी आप घर से बाहर निकलोगे तो गाय को एक रोटी, उसमें गुड़ डालकर गाय को खिलाना है। ये करने से हो सके तो गाय का पूजन कीजिए और ये आपको आपकी इच्छाएं पूर्ण करने में मदद करेगी। गाय को हम भगवान मानते हैं, गाय के अंदर सभी देवताओं का वास होता है। तो आप ये करोगे तो आपको आपकी इच्छाएं पूर्ण होने में मदद मिलेगी। रोज कुत्ते को रोटी खिलाना है। कहते हैं पहली रोटी गाय को, आखिरी रोटी कुत्ते को। तो कुत्ते को रोटी खिलाना है, ये ध्यान में रखना है। यदि आप शहर या गांव के पास में तालाब है, नदी या सागर है, तो उसमें कछुए और मछलियों को आप दाना डालिए। मछलियां जो होती है, मछलियों को दाना डालना है आपको, उनको खाना डालना है, ये ध्यान में रखिए। कछुओं को भी खाना डालना है। इन प्राणियों को खाना खिलाने से बहुत पुण्य मिलता है। प्रतिदिन चील कौवों को खाना खिलाए, उससे भी अपने जो पितृ होते हैं, ऐसा माना जाता है कि डायरेक्ट उनको हम भोग चढ़ाते हैं, ऐसा माना जाता है। घर में जब भी अतिथि आएंगे, अतिथियों का पूर्ण आदर सत्कार करना है। अतिथि देवो भव हम बोलते हैं, तो जो भी अतिथि आपके घर पे आएंगे उनका आपको बहुत अच्छा ख्याल रखना है। उनको क्या चाहिए क्या नहीं, ये सभी चीजें आपको ध्यान देना है इसके तरफ, और उनकी निष्काम भाव से सेवा करनी है।
इसके बाद में हमेशा प्रातः काल में भोजन बनाते समय माताएं बहनें जो भी भोजन बनाती है घर में, एक रोटी अग्निदेव के नाम बनाकर उसमें घी गुड़ डालकर बृहस्पति भगवान को अर्पित करें। इससे घर में वास्तु पुरुष को भोग लगता है और इससे माता अन्नपूर्णा भी प्रसन्न होती है। प्रातः स्नान करके भगवान शंकर शिवलिंग के ऊपर जल चढ़ाइए। सोमवार के दिन तो चढ़ाइए, आप बाकी हफ्ता भर भी जल चढ़ाते हैं तो एक से आठ बार ओम नमः शिवाय बोलिए जल चढ़ाते वक्त, तो आपको इससे बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। इसके बाद में जो है, स्नान के पश्चात प्रातः सूर्य भगवान को आपको पानी चढ़ाना है, अर्घ्य देना है, सूर्य नारायण भगवान को अर्घ्य और लाल फूल अर्पण करना है। प्रत्येक शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष को आपको थोड़ा सा कच्चा दूध और पानी चढ़ाना है, उसके सात परिक्रमाएं करनी है। सूर्य भगवान, शंकर, पीपल, इन तीनों की विधि पूर्वक पूजा करने से नेत्रों में आप अगर वो जल लगाते हैं जो पूजा की है, तो आपके जो भी शनि या पितृदोष है उनका निवारण होने में मदद मिलती है। आपकी कुंडली में कुछ पितृदोष है, शनि है, शनि दोष है, तो उनका निवारण होने में मदद मिलती है। प्रातःकाल सूर्य के सन्मुख बैठकर एकांत में भगवत भजन या गुरु मंत्र का जाप कीजिए, मेडिटेशन कीजिए। यथाशक्ति कुछ न कुछ हमेशा दान कीजिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों। दान, आप दान तो कीजिए, आपके बच्चे या आपकी वाइफ, आप उनको साथ में लेकर दान कीजिए। आपके पूरे परिवार के साथ आप दान करते हैं तो उसका बहुत पुण्य होता है। और ये जो दान है, ये करने के बाद दान कहीं पे भी बताना नहीं चाहिए कि यार मैं गया था, मैं उधर दान करके आ गया। दान गुप्त रखना है, उससे आपको उसका बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। प्रत्येक प्राणी को यथाशक्ति दया करना है, स्नेह और स्नेह भाव रखना है उनके प्रति जो भी मुख्य प्राणी है। रविवार या मंगलवार को कर्जा नहीं लेना है, लेना पड़े तो बुधवार के दिन ही लेना है, जो भी आप साइन करोगे कर्जे के लिए। मंगलवार को कर्जा चुकाना है तथा यह भी ध्यान में रखना है कि संक्रांति हो और वृद्धि योग हो अथवा हस्त नक्षत्र हो तो कर्ज नहीं लेना है। ये बहुत जरूरी बात है दोस्तों। इस वक्त यानी संक्रांति, वृद्धि योग, हस्त नक्षत्र हो और आप कर्जा लेते हो तो आप थक जाओगे उस कर्जे को उतारते उतारते। नियमित रूप से घर की प्रथम रोटी गाय को, अंतिम रोटी कुत्ते को दे तो घर में रिद्धि सिद्धि का आगमन तथा भाग्योदय होता रहेगा। पितृदोष की मुक्ति के लिए नित्य महागायत्री के महामंत्र का नियमित साधना करें तथा श्री रामेश्वर धाम की एक बार जरूर यात्रा करें।
शुक्रवार को नाखून काट सकते हैं, गुरुवार के दिन आपको नाखून नहीं काटना है, ये ध्यान में रखना है। तो दोस्तों ये कुछ उपाय है, ये कुछ चीजें मैंने आपको बताई है। यहाँ पर मैंने सात लिखी है, लेकिन लगभग पंद्रह से बीस चीजें मैंने आपको बताई है। सिंपल चीजें हैं, आप ये फॉलो कीजिए, आपको बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसको सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो को, इस इंफॉर्मेशन को आपके दोस्तों के साथ में जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।